नमस्कार, The Wire bulletin में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रितु तोमर और आइए सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की सुर्खियों पर। मद्रास हाईकोर्ट ने कोरोनिल ब्रांड का इस्तेमाल करने से पतंजलि को रोका, 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया। रक्षा मंत्रालय ने चीनी घुसपैठ की बात स्वीकारी, बाद में दस्तावेज वेबसाइट से हटाया। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने कहा, झूठे आरोपों से हुई मानसिक प्रताड़ना के लिए कार्यकर्ताओं को मुआवजा दे छत्तीसगढ़ सरकार। और देश में पहली बार कोरोना वायरस के मामले एक दिन में 60,000 से ज्यादा। और अब खबरें विस्तार से। बाबा रामदेव की पतंजलि आयुर्वेद को मद्रास हाईकोर्ट ने झटका देते हुए कोरोनिल ट्रेडमार्क का इस्तेमाल करने से रोक दिया है। बता दें कि कोरोना वायरस के बीच पतंजलि आयुर्वेद ने कोरोनिल को इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पर बाजार में उतारा था। उस दौरान बाबा रामदेव ने साफ तौर पर कहा था कि कोरोनिल जो है वो कोरोना वायरस का 100% इलाज है। हालांकि चौतरफा आलोचना होने और आयुष मंत्रालय द्वारा ऐसा मना किए जाने के बाद कंपनी के सीईओ बालकृष्ण ने कहा था कि पतंजलि ने ऐसा कभी नहीं कहा कि कोरोनिल से कोरोना वायरस का इलाज संभव है। बता दें कि पिछले महीने मद्रास हाईकोर्ट ने अंतरिम आदेश में कोरोनिल ट्रेडमार्क का इस्तेमाल करने से पतंजलि आयुर्वेद को रोक दिया था। दरअसल इस दौरान चेन्नई की एक कंपनी आरुद्रा इंजीनियरिंग ने याचिका दायर कर कहा था कि साल 1993 से ही कोरोनिल उसका ट्रेडमार्क रहा है। इस बीच सुनवाई के दौरान बॉम्बे हाईकोर्ट ने पतंजलि आयुर्वेद पर 10 लाख रुपए का जुर्माना लगाते हुए कहा था कि इस बात को ध्यान में रखना बेहद जरूरी है कि ऐसे समय में जब लोग कोरोना वायरस से मर रहे हैं, दुनिया में अभी कहीं भी इसका इलाज संभव नहीं है, ऐसे में बचाव पक्ष ने लोगों के डर का फायदा उठाकर इससे पैसा बनाना चाहा। अदालत ने कहा कि 21 अगस्त तक बचाव पक्ष जो है वो अपने जो जुर्माने की राशि है उसको अदा करे। और अब अगली खबर, भारत और चीन के बीच चल रहे सीमाएं गतिरोध के बीच रक्षा मंत्रालय ने अपनी वेबसाइट से उस दस्तावेज को हटा दिया है जिसमें ये स्वीकार किया गया था कि चीन ने भारत में अतिक्रमण किया था। आपको बता दें कि 4 पन्नों के इस दस्तावेज को इस हफ्ते की शुरुआत में रक्षा मंत्रालय की वेबसाइट पर अपलोड किया गया था और इस दस्तावेज के दूसरे पन्ने पर LAC पर चीनी अतिक्रमण के नाम से एक सब सेक्शन है जिसके पहले पैराग्राफ में इसे स्वीकार किया गया है। और इस पहले पैराग्राफ में क्या लिखा गया है मैं वो आपको पढ़कर बता देती हूँ। इसमें लिखा गया है कि 5 मई 2020 से LAC के पास विशेष रूप से गलवान घाटी में चीन की जो आक्रामकता है वो लगातार बढ़ रही है। चीनी पक्ष ने 17-18 मई को कुगरांग नाला, गोगरा और पैगोंग सो झील के उत्तरी किनारे पर अतिक्रमण किया था। यानी ये जो अब स्वीकारनामा है ये दरअसल प्रधानमंत्री मोदी के उस बयान से बिल्कुल उलट है जिसमें प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि भारत की सीमा में किसी ने कोई अतिक्रमण नहीं किया था। आपको बता दें कि पीएमओ द्वारा LAC पर दिए गए आखिरी बयान में कहा गया था कि चीनी सैनिकों ने अतिक्रमण की कोशिश की थी लेकिन भारतीय सैनिकों ने उसे नाकाम कर दिया था। आपको बता दें कि गलवान घाटी में चीन और भारत के सैनिकों के बीच संघर्ष में 20 भारतीय सैनिक जो थे वो शहीद हो गए थे, जिसके बाद एक सर्वदलीय बैठक को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि भारतीय क्षेत्र में कोई भी नहीं घुसा था और ना ही भारतीय की जो भारत की जो सैन्य चौकियां थी उन पर किसी ने कब्जा भी नहीं किया था। और अब अगली खबर, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने मानवाधिकारों के लिए काम करने वाले कार्यकर्ताओं के खिलाफ झूठे मुकदमे दर्ज करने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार को 1-1 लाख रुपए मुआवजा देने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ सरकार ने सुकमा जिले के नामा गांव में श्यामनाथ बघेल नाम के एक व्यक्ति की हत्या के आरोप में मानवाधिकार कार्यकर्ताओं नंदिनी सुंदर, अर्चना प्रसाद, मंजू कोवासी, विनीत तिवारी, संजय पराते और मंगला राम कर्मा के खिलाफ आईपीसी की विभिन्न धाराओं, यूएपीए और आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज किया था। ऐसा बताया गया था कि मृतका की पत्नी की शिकायत के आधार पर यह मामला दर्ज किया गया, लेकिन इस बात के पुख्ता सबूत थे कि महिला ने अपनी शिकायत में किसी को भी नामजद नहीं किया था। बता दें कि People's Union of Civil Liberties की शिकायत के आधार पर मानवाधिकार आयोग ने 13 मार्च को ये मुआवजा जारी करने का निर्देश दिया था छत्तीसगढ़ सरकार को। और आयोग ने ये कहा था कि इस बात के पुख्ता सबूत हैं कि पुलिस ने जो है वो झूठे आरोपों में मानवाधिकार कार्यकर्ताओं को फंसाया है और इस तरीके से ये मानसिक प्रताड़ना का शिकार हुए हैं और इनके मानवाधिकारों का उल्लंघन हुआ है। और अब बुलेटिन की आखिरी खबर, देश में बीते 24 घंटों में कोरोना वायरस के एक दिन में मामले जो हैं वो 60,000 से अधिक दर्ज हुए हैं, जिसके बाद देश भर में कोरोना वायरस मामलों की जो संख्या है वो बढ़कर 20,33,000 से ज़्यादा हो गई है। वहीं पर देश भर में कोरोना वायरस से अब तक 41,685 लोगों ने दम तोड़ दिया है। अब अगर बात करें दुनिया भर की, तो दुनिया भर में कोरोना वायरस के 1.92 करोड़ से ज़्यादा मामले अब तक दर्ज हुए हैं, जबकि दुनिया भर में कोरोना वायरस से 7,18,000 से ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं। बात करें अमेरिका की, तो अमेरिका में कोरोना वायरस के 50 लाख से ज़्यादा मामले अब तक सामने आए हैं, जबकि वहां पर कोरोना वायरस से 1,62,000 से ज़्यादा लोगों की मौत हुई है। अमेरिका के बाद नंबर है ब्राज़ील का। ब्राज़ील में 29 लाख से ज़्यादा मामले अब तक सामने आ चुके हैं, जबकि वहाँ पर मृतकों की जो संख्या है वो 98,000 से ज़्यादा बताई जा रही है। ठीक इसी तरीके से रूस की बात करें तो रूस में कोरोना वायरस के 8 लाख से ज़्यादा मामले दर्ज हैं, जबकि वहाँ पर मृतकों की जो संख्या है वो 14,000 से ज़्यादा बताई जा रही है। इसी तरीके से दक्षिण अफ्रीका में 5 लाख से ज़्यादा मामले अब तक कोरोना वायरस के दर्ज हुए हैं, जबकि वहाँ पर 9,000 से ज़्यादा लोग जो हैं वो कोरोना वायरस की वजह से दम तोड़ चुके हैं। बात करें मैक्सिको की, जहां पर कोरोना वायरस के 4 लाख से ज़्यादा मामले अब तक सामने आए हैं, जबकि वहां पर जो मृतकों की संख्या है वो 50,000 से ज़्यादा बताई जा रही है। आज बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप The Wire की हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू और मराठी वेबसाइट से जुड़े रहें। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।